तो आज हम एक नई चैप्टर की शुरुआत करेंगे जिसका नाम है thermodynamics. बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये। ये केमिस्ट्री में भी है, फिजिक्स में भी है। जब आप कोई कंपटीशन एग्जाम देते हो तब भी इसका बहुत यूज़ होता है, मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, ठीक है। अभी केमिस्ट्री में भी है, फिजिक्स में भी है, तो हम फिजिक्स में इसकी थोड़ी डेरिवेशन, इसमें जो क्या बोलते हैं, इसमें जितने भी टॉपिक्स होते हैं ना उससे रिलेटेड उसकी मैकेनिकल फॉर्म देखते हैं, मतलब उसकी डेरिवेशन ये देखते हैं। और इसमें केमिस्ट्री में हम देखते हैं इसकी जो प्रोसेस होता है, जो केमिकल प्रोसेस होता है, जो केमिकल रिएक्शंस होती है ना, वो हम इसमें देखते हैं, ठीक है। तो अगर आप इसको नाम को ही देखो, इसका मतलब क्या होता है, थर्मो मतलब हीट, डायनामिक्स मतलब चेंज, मतलब कहीं कोई भी प्रोसेस होता है, देखो कोई भी प्रोसेस होगा ना तो एनर्जी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, ठीक है। आपको पता है कि एनर्जी को ना हम क्रिएट कर सकते हैं, ना हम इसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, ओनली ट्रांसफ़र कर सकते हैं एनर्जी को। तो बस इसी में हम जो एनर्जी का जो ट्रांसफ़र होता है ना इन केमिकल रिएक्शन, जो केमिकल रिएक्शंस होती हैं ऑल इन द यूनिवर्स, तो उसमें जो एनर्जी के जो चेंज आता है और एनर्जी जैसे उस जो रिएक्शन या केमिकल प्रोसेस में जो चेंज आता है ना, तो वो हम इसके अंदर पढ़ते हैं thermodynamics के अंदर, ठीक है। तो मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत रिलेटेड से क्वेश्चन आते भी हैं कंपटीशन एग्जाम में, ठीक है। अब इसमें मतलब हम किसकी बात करेंगे, मोस्टली जो एनर्जी चेंज होती है ना, मतलब कोई प्रोसेस हो रहा है उसमें कोई एनर्जी, जैसे देखो फ्यूल होता है, जो फ्यूल है जो अपन पेट्रोल या डीजल यूज़ करते हैं, ये ये कैसे बना, मतलब ये अपने अर्थ से निकलती है और अर्थ, अर्थ में कहाँ से आई है, ठीक है। मतलब जो डायनासोर्स वो पेड़ पौधे थे उस टाइम के, वो उस टाइम पे दबे थे, मतलब, और उन वो जब ईयर बाय ईयर जब वो ख़राब होते गए तो उससे वो फ्यूल बना, ठीक है। वो फ्यूल आज हम यूज़ करते हैं गाड़ियों चलाने के लिए, बहुत चीज़ों में यूज़ करते हैं ना। तो मतलब फ्यूल एक एनर्जी है और उस एनर्जी का हम अलग अलग टाइप में यूज़ करते हैं, ठीक है। तो बस इसी एनर्जी के यूज़ को ही हम इसमें thermodynamics में पढ़ते हैं कि एक एनर्जी का हम मैक्सिमम या लोअर हाउ कैसे, मतलब कैसे हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो एक्चुअली thermodynamics में हम क्या करते हैं, हम कोई प्रोसेस होता है ना, कोई भी प्रोसेस होता है, मतलब मान लो कि जो फ्यूल है उसको हमने डाला, वो अब क्या बोलते हैं उसमें कोई बाइक में डाला, वो जो प्रोसेस कर रहा है, तो हम ओनली इसकी इनिशियल स्टेट, जब वो इनिशियल स्टेट था, जब वो प्रोसेस, कोई भी प्रोसेस है या कोई केमिकल रिएक्शन है, वो जब इनिशियल स्टेट में था और जब वो फाइनल स्टेट में है, हम केवल thermodynamics में उसकी बात करते हैं, ठीक है, इनिशियल स्टेट की और फाइनल स्टेट की। अब इसके बीच में अगर कोई, कोई कौन सा इसने पाथ लिया, कौन सी इसकी कितनी स्पीड थी उस, मतलब नॉर्मल अगर हम कोई रिएक्शन लें तो N A C L plus H two O सबसे कॉमन जो रिएक्शन है हम ये लेके देखते हैं, ठीक है।
मान लो अब इसमें हम क्या देखेंगे कि जो स्टार्टिंग हमारे पास इनिशियल क्या था और हमें फाइनल में क्या मिला। हम ये नहीं देखेंगे इसके अंदर क्या प्रोसेस हुआ, कौन किसको कहाँ ले गया, ये इसकी पाथ नहीं देखते हम इसका, हम इसकी स्पीड ऑफ रिएक्शन नहीं देखते हैं, आ, और मतलब बस ओनली इनिशियल और फाइनल स्टेट इसके अंदर हम देखते हैं, ठीक है। और क्या है इसका, और अगर इसमें हम देखें तो मोस्टली हम इसमें किसके बारे में बात करेंगे, जब कोई प्रोसेस हो, मतलब कोई, मतलब ये प्रोसेस है, यहाँ से कुछ रिएक्शन हुई, यहाँ कोई मतलब एक जो अपने पास कुछ था, यहाँ पर कुछ मैटर था, वो चेंज हुआ इन सेकंड, मतलब कोई दूसरे प्रोसेस में गया वो, तो ऐसे है ना, ये इक्विलिब्रियम में होनी चाहिए। ये एक स्टेट में था, ये दूसरी स्टेट में गया, दूसरी पोजीशन में गया, तो ऐसे जो है वो सेम होने चाहिए। इनका जो प्रेशर एंड टेम्परेचर ये दोनों कांस्टेंट होने चाहिए उस मैटर की। मान लो, मान लो N A C L plus H two O है, ये इस प्रोसेस में है, मतलब एक कंटेनर के अंदर है, ठीक है, मान लो बीकर के अंदर मान लो। अब इसका जो प्रेशर है टेम्परेचर है कांस्टेंट है, अब सेकंड स्टेट में गया, तब भी अगर हमारे पास ये मिल रहा है अपने को N A O H N C L, तब भी इसका जो प्रेशर एंड टेम्परेचर वो कांस्टेंट होना चाहिए, मतलब इक्विलिब्रियम स्टेट में होना चाहिए। तो thermodynamics का एक ये बात है कि ये इक्विलिब्रियम स्टेट में होना चाहिए, तो ये भी इसकी बात ही बोलता है। मतलब आ, इसकी जो क्या बोलते हैं प्रायोरिटीज़ हैं कि हम किस किस एंगल में हम इसके बारे में पढ़ते हैं, तो वो है एक्चुअली कि हाँ इक्विलिब्रियम स्टेट में होना चाहिए, हम इसकी इनिशियल एंड फाइनल स्टेट की बात करते हैं, ठीक है। अगर इसमें हम और देखें तो और में अगर हम देखें तो ये क्या बोलते हैं, ये केवल मैक्रोस्कोपिक जो पार्टिकल्स होते हैं ना उसके लिए एप्लीकेबल होता है ये। अब मैक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स कौन से होते हैं? मैक्रो मतलब जैसे नॉर्मली हम अगर एक मॉलिक्यूल की ना बात करके, मतलब मान लो एक H2 अपने पास एक मॉलिक्यूल है H2O का, एक ही है और एक खूब सारा H2O है, मतलब खूब सारा पानी, एक केवल ड्रॉप है और अपने पास खूब सारा पानी है, ठीक है। मतलब मान लो जैसे गिलास में वाटर अपने पास और एक समुंदर है, ये शायद ज़्यादा बड़ा हो गया, लेकिन मान लो तो हम गिलास वाले पानी की बात नहीं कर सकते, thermodynamics उसमें एप्लीकेबल नहीं होगा। ये जो मैक्रो होते हैं ना, जैसे समुंदर, लाइक एक गिलास में हम वाटर लेते हैं तो हम समुंदर की बात करेंगे, ठीक है। तो ये समुंदर हो गया अपने पास मैक्रो बड़ा, और जो ये एक मॉलिक्यूल हुआ ये अपने पास हो गया माइक्रो। तो ये माइक्रो के लिए एप्लीकेबल नहीं होता है, ये ओनली मैक्रो के लिए एप्लीकेबल होता है, माइक्रो, माइक्रोस्कोपिक बड़े ऑब्जेक्ट के लिए एप्लीकेबल होता है, ठीक है। तो इसमें एक बात ये भी बोलता है कि ये किसके लिए एप्लीकेबल है और किसके लिए एप्लीकेबल नहीं है। तो एक्चुअली हम thermodynamics में पढ़ते पढ़ते इसमें हम मेनली तो हम कोई केमिकल जो प्रोसेस होता है ना, जो केमिकल रिएक्शन होती है जो आपने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपकी आती है, मतलब अभी बताए थे ना एक रिएक्शन उस टाइप से, तो काफ़ी हर टाइम ये रिएक्शन चेंज होती रहती है, बहुत मतलब पूरा वर्ल्ड ही यूनिवर्स ही रिएक्शन का खेल है, ठीक है।
तो एक्चुअली जो thermodynamics है, हमारे पास कुछ क्वेश्चन उठते हैं कि भाई कोई रिएक्शन होती है वो क्यों होती है, मतलब उसको आ, उसकी एनर्जी फॉर्म क्या होती है, वो कैसी उसको एनर्जी मिलती है, कैसे वो प्रोसेस करती है, ठीक है, तो और कितनी वो जा सकती है, कितनी एक केमिकल जो रिएक्शन है वो कितनी जा सकती है, है ना, मतलब कितनी हो सकती है। तो उन जो क्वेश्चंस के जवाब है ना वो हमें thermodynamics से मिल सकते हैं, ठीक है। मतलब जैसे अपने पास जो आप ये एक एग्जांपल लिया था अपने ने, जैसे ये अभी एग्जांपल लिया था, तो अपने पास ये रिएक्शन है, ये हमारे पास इसका एक प्रोडक्ट बनता है, हमें हमें ये मिलेगा। तो बस ये बोलता है कि ये thermodynamics कि इस रिएक्शन को होने पर, मतलब इस एनर्जी सॉरी इस रिएक्शन में एनर्जी का ट्रांसफॉर्म, कि एनर्जी कितनी ट्रांसफर हुई, और क्या बोलते हैं इसकी प्रोसेस कैसा था, सॉरी प्रोसेस की तो बात नहीं करता ये, मतलब इसको क्यों हुई ये, क्यों क्यों हुई, और ये इसमें कितने हमें, ये कहाँ तक जा सकती है ये रिएक्शन, मतलब ये रिएक्शन आगे और भी जा सकती है या इतनी ही रह सकती है, तो ये इसके बारे में हमें बताता है, ठीक है। तो thermodynamics ये हमें काफ़ी कुछ हेल्प करता है about a chemical reaction. Mostly तो ये एनर्जी ट्रांसफॉर्म की बात करता है, जो एनर्जी, ये इसके बारे में बहुत मेन जो इसका कॉन्सेंट्रेट होता है वो होता है एनर्जी, ठीक है। तो अब इसमें हम पढ़ते हैं कि इसमें जो surroundings और सिस्टम होता है वो क्या होता है। इसमें एक दो बात और है कि thermodynamics हमें और क्या हेल्प करता है। Thermodynamics हमें ये भी हेल्प करता है कि जो मैटर हमने लिया है, जो भी रिएक्शन हो रही है, जो भी केमिकल रिएक्शन हो रही है, उसमें हमने जो भी मैटर लिया है ना, जो भी मैटर लिया है तो उसकी प्रॉपर्टीज़ भी बताने में ये हमारी हेल्प करता है। मैटर की प्रॉपर्टीज़ बताने में भी ये हमारी हेल्प करता है, ठीक है। बाकी तो पता है कि एनर्जी कितना प्रोसेस हुआ, मतलब एनर्जी कितनी ट्रांसफॉर्म हुई, तो ये बाकी हमें बताता है, लेकिन ये मैटर की प्रॉपर्टी भी हमें बताता है, ठीक है। तो इसमें जो नेक्स्ट आता है वो आता है कि भाई इसमें क्या जो सिस्टम क्या होता है और इसकी जो surroundings होती हैं वो क्या होती हैं, ठीक है। ये क्या surroundings क्या होती हैं और इसकी क्या क्या बोलते हैं सिस्टम क्या होता है। सिंपल है, मतलब thermodynamics में हम देखते हैं तो हम केवल केमिकल जो प्रोसेस है, जो मतलब एनर्जी, याद रखना thermodynamics में हम एनर्जी चेंज की बात ज़्यादा करते हैं। तो मान लो हमारे पास एक कंटेनर है और इसमें कुछ हमने कुछ आ, एक कोई मॉलिक्यूल्स डाले आपस में रिएक्शन करवाने के लिए, हमने कुछ मॉलिक्यूल्स इसके अंदर डाल दिए, ठीक है, इसके अंदर हमने कुछ मॉलिक्यूल्स डाल दिए। जैसे हमने मान लो नमक और पानी डाल दिया, NaCl डाला और H2O डाला, अच्छा एग्जाम्पल है। हमने इस, इसमें नमक और पानी डाला, अब क्या कर रहे हैं हम इसको ऑब्जर्व कर रहे हैं, ठीक है, मतलब ये जो है इसके अंदर जो भी है इसको हम ऑब्जर्व कर रहे हैं, हम देख रहे हैं भाई क्या हो रहा है इनके अंदर, तो इसको तो कहते हैं हम सिस्टम।
और जिसको हम ऑब्जर्व कर रहे हैं इसके अलावा जो कुछ भी है, जो कुछ भी है उसको हम कहते हैं surroundings. ठीक है, मान लो इस यूनिवर्स में आ, अगर हम हर अर्थ है या इन फ्यूचर हम मार्स पे जाने की ट्राई करेंगे, ट्राई कर रहे हैं, तो हम ओनली मार्स के ऊपर है ना, हमने मार्स को ऑब्जर्व कर रहे हैं। ठीक है, एक पर्टिकुलर टाइम पर हम मार्स को ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो मार्स हमारे लिए हो गया एक सिस्टम, और अराउंड जो कुछ भी है उसकी, मतलब ये यूनिवर्स, सोलर सिस्टम, सब कुछ हमारे लिए उस टाइम हो गया surroundings. ठीक है, तो इसी को हम कहते हैं, ये तो मैंने कुछ ज़्यादा ही बड़ा एग्जाम्पल दे दिया, लेकिन अगर नॉर्मल देखें तो जो केमिकल रिएक्शंस होती हैं, तो जब हम इनको ऑब्जर्व करते हैं तो ऑब्जर्व जो हम कर रहे हैं वो हो गया system, surroundings में हो गया जो अदर जो कुछ भी है, और इन दोनों को जो बीच में एक जो सेपरेट करता है वो हो जाएगी इसकी वॉल, जिसको हम बाउंड्री कहेंगे। ठीक है, जिसको हम बाउंड्री बोलते हैं। बेसिक मतलब जब हम बेसिक जानेंगे चीज़ों के तो आगे जाके हमारे बहुत काम आएगा। ठीक है, तो ये हमने जान लिया कि ये जो केमिकल जो प्रोसेस जो भी कुछ भी हो रहा है इसको तो हम कहते हैं क्या, system, सराउंडिंग में जो कुछ भी उसको बाकी जो भी अदर है सराउंडिंग, और जो इन दोनों को सेपरेट करता है उसको हम कहते हैं वॉल। ठीक है, बाउंड्री, सॉरी बाउंड्री कहते हैं। ठीक है, अब इसमें हम देखते हैं कि टाइप्स ऑफ सिस्टम, मतलब कितने टाइप के सिस्टम होते हैं thermodynamics में। ठीक है ना, जब भी ये जो केमिकल रिएक्शंस हो रही हैं तो किसी सिस्टम में तो होंगी ना, तो उस सिस्टम में कितने टाइप के हमारे पास सिस्टम हो सकते हैं वो देखेंगे। टाइप्स ऑफ सिस्टम, तो हमारे पास तीन टाइप के सिस्टम हो सकते हैं। एक हो सकता है भाई ओपन सिस्टम हमारे पास, एक हो सकता है हमारे पास क्लोज सिस्टम हो, या एक सिस्टम हमारे पास आइसोलेटेड भी हो सकता है। ठीक है, तो हमारे पास ये तीन टाइप के सिस्टम होते हैं जिनके बीच में हमारे पास कोई केमिकल रिएक्शन हो सकती है। तो मेन जो होगा इसमें, जो मेन बात होगी, देखो thermodynamics में मेन जो बात होती है वो एनर्जी की बात होती है। ठीक है, एनर्जी, सब कुछ एनर्जी है एक्चुअली। तो मेन जो बात होगी वो एनर्जी की होगी। तो सबसे पहले अगर हम ओपन में देखें, अगर मैं एक ऐसे कुछ मान लो और इसके अंदर कुछ मैटर है, इसके अंदर मैटर है और उस मैटर की कोई एनर्जी है। ठीक है, या आप इसमें मान लो कि पानी है, वाटर है। ठीक है, इसमें वाटर है। ठीक है, वाटर मैटर भी हो गया और इसकी एनर्जी भी हो जाएगी। ठीक है, अब ओपन में क्या होता है, ओपन जो ये सिस्टम है ना, ये ओपन है। ठीक है, ये ओपन है। ओपन मीन्स इसमें हम मैटर एंड एनर्जी दोनों की वैल्यू चेंज कर सकते हैं। ठीक है, ओपन सिस्टम में क्या होता है, हम मैटर की, मान लो एक गिलास में पानी है, मतलब हाफ फिल है वो, उसमें हम डाल सकते हैं। ठीक है, तो उसकी हम मैटर भी चेंज कर सकते हैं और उसकी एनर्जी भी चेंज करते हैं। ओपन का मतलब ये होता है। अगर क्लोज की बात करें तो इसी को हम कवर कर देते हैं।
ठीक है, इसी को हम कवर कर देते हैं। तो इसमें हम मैटर को तो चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि अगर, अगर हम गिलास को पूरे, मतलब पूरी तरह से बंद कर दें तो हम पानी कहाँ से डालेंगे, तो मतलब मैटर को तो चेंज नहीं कर सकते, पर एनर्जी चेंज हो सकती है। ठीक है, मतलब मान लो जैसे हमने एक कुछ मतलब बोतल ली और इसमें गर्म पानी डाला हमने, एक प्लास्टिक की बोतल ली और उस गर्म पानी डाला, उसको बंद कर दिया। ठीक है, अब उसमें वो गर्म पानी है वो अपनी हीट रिलीज, रिलीज करेगा अराउंड सराउंडिंग, उसकी जो surroundings होती है वो इसको इफेक्ट करती है। ठीक है, और वो हीट जो होती है वो निकल जाती है, मतलब एनर्जी बाहर निकल जाती है। तो क्लोज सिस्टम में मैटर तो चेंज नहीं होगा, मतलब वो पानी की वैल्यू तो चेंज नहीं होगी, बट जो एनर्जी है वो चेंज हो जाएगी। ठीक है, जो एनर्जी है वो चेंज हो सकती है। तो ओपन में तो दोनों चेंज हो सकते हैं, मैटर एंड एनर्जी, और लेकिन जो क्लोज है उसमें मैटर तो चेंज नहीं होगा बट एनर्जी चेंज हो सकती है। ठीक है, तो ये हो गया अपने पास दूसरा क्लोज सिस्टम। अगर हम तीसरी बात, तीसरे जो सिस्टम हो सकता है वो होता है आइसोलेटेड। तो आइसोलेटेड जैसे थर्म ग्लास होता है जिसमें हम चाय पीते हैं, जिसमें क्या बोलते हैं, कहीं हम ले जाते हैं थर्मो ग्लास का, जिसमें चाय ठंडी नहीं होती है, होती है थोड़ी बहुत वैसे, एकदम प्योर नहीं होता वो आइसोलेटेड, मतलब जिसके अंदर मैटर एंड एनर्जी दोनों चेंज ना हो, दोनों अराउंड जो surroundings है उसके कारण कोई चेंज ना हो पाए दोनों के अंदर, मतलब ना एनर्जी चेंज हो ना मैटर चेंज हो, तो ऐसे को हम कहते हैं आइसोलेटेड सिस्टम। ठीक है, प्योर तो आ, बहुत मुश्किल मिलता है इन मार्केट, लेकिन हाँ जैसे थर्मोफ्लास्क होता है जिसमें हम चाय पीते हैं, ठंड-, गर्म पानी डालते हैं, ऐसी जो बोतलें होते हैं ना, तो उसमें क्या होता है, देखो काफ़ी देर तक है ना, आ, <clears throat> ठं-, ठंडी नहीं होती है, लेकिन एकदम प्योर नहीं होता है। प्योर में क्या होगा कि बिल्कुल एनर्जी का चेंज बिल्कुल ही नहीं होगा, प्योर आइसोलेटेड होगा ना, अगर उसमें हमने गर्म चाय डाल दी तो ठंडी नहीं होगी, वो होता है एकदम प्योर। ठीक है, जब तक कोई आउटसाइड इफेक्ट ना हो ना उसके ऊपर, हमने ढक्कन खोल के अगर, तब तक उसमें कोई फ़र्क नहीं आएगा। तो ऐ-, ऐसे सिस्टम को कहते हैं आइसोलेटेड सिस्टम। तो ये तीन टाइप के सिस्टम हमारे पास हो सकते हैं, ओपन, क्लोज एंड आइसोलेटेड। ठीक है, तो I think आपको समझ में आ गया होगा। अब इन नेक्स्ट वीडियो हम स्टेट पढ़ेंगे। ठीक है ना, thermodynamics की जो स्टेट्स होती, स्टेट होती है वो हम पढ़ेंगे, मतलब इंटरनल एनर्जी, मतलब जो अगर एक <clears throat> system है इसके अंदर जो एनर्जी का जो रोल है उसको हम डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, और I think आपको ये समझ में आएगा बेसिक जो हमने समझने की ट्राई किया कि thermodynamics एक्चुअली पढ़ते क्यों हैं, होता क्या है और हमारे पास क्या हेल्प होती है। ठीक है।